हेलो गाइस, नमस्कार, वेलकम है आप सबका फिर से हमारी Organic green garden चैनल पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं हमारे गुलाब के ऊपर एक ब्रांच पे कितनी सारी फ्लावरिंग लगी है। अगर आप चाहते हैं इस तरह से फ्लावरिंग अपने गुलाब के ऊपर पाने के लिए तो कुछ ज़रूरी टिप्स हमें फॉलो करनी होती है, जिसे आप फॉलो करके एक अच्छी फ्लावरिंग पा सकते हैं। यूट्यूब पे आप कितनी सारी वीडियो देखते होंगे जिसपे लोग अक्सर ये आ, आपको सजेस्ट करेंगे कि ये आप देख सकते हैं, ये एक कॉफ़ी आप डाल करके अच्छी फ्लावरिंग पा सकते हैं, या फिर राइस चावल की जो वाटरिंग होती है उसे डाल करके आप अच्छी फ्लावरिंग पा सकते हैं। देन मुझे नहीं लगता है कि ये सारे टिप्स आप फॉलो करके गुलाब के ऊपर अच्छी फ्लावरिंग पा सकते हैं। हमारी वीडियो जो होगी बिल्कुल सच्चाई होगी, जो हमारे गार्डन पे जो हमने इम्प्रूविंग पाई है वही मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ। अभी आप देख सकते हैं अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए ना ज़्यादा हमें कोई फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करनी होती है या ना ज़्यादा खाद की इस्तेमाल करनी होती है। गुलाब के ऊपर अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए एक आइडियल टेम्परेचर की ज़रूरत होती है जो ऑटोमेटिक नवंबर, दिसंबर और जनवरी में बन जाती है। अगर इस तरह से आइडियल टेम्परेचर अगर आप दे पाएंगे तो यकीनन आपकी गुलाब के ऊपर अच्छी फ्लावरिंग पा सकते हैं। कुछ इस तरह से एक गुलाब के प्लांट के ऊपर करीबन 10 से 20 फ्लावरिंग लग सकती है। बट आपको एक आ, कुछ ज़रूरी जो टिप्स होते हैं उसे फॉलो करने होंगे। गुलाब की अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए सबसे पहले हम अपने गुलाब को जो परफेक्ट समय होती है उसे रिपोर्ट करनी होती है। जैसे अक्टूबर नवंबर के समय में इस गुलाब को जो रूट बॉल होती है उसे निकाल करके हमें रिपोर्ट करनी होती है। देन उसके उनके जो ब्रांचेस होती है इन ब्रांच को कट करनी होती है, तभी जाके इन ब्रांच के ऊपर नई शूट निकलती है, नई ब्रांच डेवलप करती है। उस ब्रांच पर आपके कई सारे बर्ड लगेंगे, फ्लावरिंग होगी। अभी आप देख सकते हैं कितनी सारी फ्लावरिंग हुई है। देन इनके ऊपर कितनी सारी अभी भी बर्ड हुई है, लगी हुई है, मतलब फ्यूचर में ये अभी बहुत जल्दी बर्ड लगने वाले हैं। अभी हमारे गुलाब के ऊपर बहुत ही सारी फ्लावरिंग हुई है, तो इसके लिए आपको गुलाब को रिपोर्ट करना होता है। अगर आप जुलाई अगस्त में अपने गुलाब को रिपोर्टिंग नहीं किए हैं तो कमों से कम आप नवंबर तक आप रिपोर्ट कर लें, जिससे गुलाब को रिपोर्ट करने से ये ब्रांचेस को कट करनी होती है। उस ब्रांच कट करने से कई सारी ब्रांच निकलती है, जिससे नई ब्रांच के ऊपर फ्लावरिंग हो, हुई है होती है। अगर आपको रिपोर्टिंग करने की आ, आ, प्रोसेस नहीं पता है तो आ, पहले ही रिसेंटली इसकी एक वीडियो हमने अपलोड कर रखी है कि गुलाब के किस तरह से रिपोर्टिंग की है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो मैं अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसकी लिंक मैं डाल दूंगा, वहां से आप वॉच कर सकते हैं कि किसी भी गुलाब को रिपोर्टिंग किस तरह से किया जाता है। अगर गुलाब को रिपोर्टिंग करते समय आप गुलाब की कुछ रूट काट कर दें और अच्छी सॉइल बना करके उस पर गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो होती है उसे आप ऐड कर दें। किसी तरह का केमिकल खाद आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। जो आपके घर पे खाद है जैसे वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, गोबर की खाद आप अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं बिल्कुल वर्मी बिल्कुल डिकम्पोज होनी चाहिए, मतलब गली सड़ी एक साल या डेढ़ साल पुरानी होनी चाहिए, देन तभी आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप वर्मी कंपोस्ट इस्तेमाल करें। वर्मी कंपोस्ट आप एक गमले 12 इंच के गमले पे आप 200 ग्राम वर्मी कंपोस्ट ऐड कर दें उस सॉइल पे, और उस सॉइल मिला करके आप आ, गमले पे फिल करें जब आप रिपोर्टिंग करते हैं, जिससे आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी एक से डेढ़ महीने के बाद उन पौधे के ऊपर कई सारे शूट्स निकलेंगे, कई सारे ब्रांच निकलेंगे और एक ब्रांच के ऊपर आप देख सकते हैं कितनी सारी फ्लावरिंग हुई है। ना किसी हम केमिकल खाद का इस्तेमाल की है, ना हम इस तरह की कोई फेक जानकारी अपने वीडियो पे हम देते हैं। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल हमने ऑर्गेनिक तरीका इस्तेमाल करके अच्छी फ्लावरिंग हमने पाई और आप भी पा सकते हैं। अगर इस तरह की वीडियो आ, हमारे जो चैनल पे, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जो हमने लिंक डाली है, अगर आप उस लिंक को देखेंगे तो आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है गुलाब के लिए। गुलाब को अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए एक अच्छी टेम्परेचर की ज़रूरत होती है, जो ऑटोमेटिक नवंबर और दिसंबर और जनवरी में बन जाती है। ह्यूमिडिटी लेवल काफ़ी इंक्रीज होती है। गुलाब को थोड़ी नम वाले इलाके बहुत ही पसंद है। ह्यूमिडिटी लेवल अगर बनेगी, अच्छी आइडियल टेम्परेचर बनेगी तो ऑटोमेटिक हमारे गुलाब के ऊपर फ्लावरिंग होगी। देन अभी आप देख सकते हैं आज जनवरी की तेरह तारीख हो चुकी है, अभी हमारे गुलाब के ऊपर बहुत ही फ्लावरिंग हुई है। देन इनके बाद अभी जब इसकी फ्लावरिंग जब मुरझा जाएंगे, इसे हमें कट करनी होगी। जब आप ये देख सकते हैं इस तरह से मुरझाने लगेंगे हमारे गुलाब, तो इसकी बर्ड को हमें रिमूव करनी होती है टाइम टू टाइम, क्योंकि इसकी एनर्जी ये सक करते रहता है, जिससे इसके अंदर एक सीड्स बनती है। सीड्स बनने के लिए काफ़ी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अगर आप इस, आपकी गुलाब इस तरह से मुरझा गई हो तो उसे रिमूव कर दिया करें, जिससे फ्यूचर में जितनी सारी ये बर्ड लगी है उस बर्ड को अच्छी एनर्जी मिल सके। देन वो पौधे की जो बर्ड है वो काफ़ी बड़े साइज होगी, इंक्रीज करेगी और आपके गुलाब की साइज आप देख सकते हैं कितनी ही बड़े बड़े साइज होगी। जस्ट इंग्लिश गुलाब की जो साइज होती है वैसे ही आपकी गुलाब के ऊपर लगने वाले हैं। तो ये सारी जो टिप्स है अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको किसी तरह का केमिकल खाद का इस्तेमाल नहीं करनी होगी। सिर्फ अच्छी सही टाइम पे आप रिपोर्ट करें और गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट इस्तेमाल करके आप उसे ऐड करके बिल्कुल इतनी सारी फ्लावरिंग पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी कर लीजिएगा सब्सक्राइब। साथ में चैनल साथ में आपको बेल आइकन घंटी दिख रही होगी, उसे बेल आइकन घंटी को प्रेस कर ले ताकि हर अपडेट वीडियो नोटिफिकेशन के द्वारा आपके मोबाइल पर पहुँच सके। चलिए मिलता हूँ फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and see you, thank you very much.